महाराणा प्रताप सेना द्वारा दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशनल क्लब ऑफ इंडिया में महाराणा प्रताप जी की जयंती बड़े ही धूमधाम से मनाई गई, जिसकी अध्यक्षता महाराणा प्रताप सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष राज्यवर्धन परमार ने कार्यक्रम में चीफ गेस्ट के रूप में भाजपा सांसद प्रज्ञा ठाकुर और पूर्व केंद्रीय मंत्री एवं सांसद भाजपा राज्यवर्धन राठौर मौजूद रहे। जिन्होंने कार्यक्रम की शोभा बढ़ाई। वहीं कार्यक्रम में राष्ट्रीय अध्यक्ष राजवर्धन परमार ने मुख्य अतिथियों का फूल माला पहनाकर और स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित किया। वहीं सभी को संबोधित करते हुए प्रज्ञा ठाकुर ने महाराणा प्रताप सेना का धन्यवाद किया और कहा, हिंदुत्व के लिए इस तरह के कार्यक्रम करना बहुत आवश्यक है और सभी हिंदू एक रहे, मैं भगवान से प्रार्थना करती हूँ। सभी ने अपने अपने वक्तव्य रखे और महाराणा प्रताप सेना की सराहना की। वहीं आपको बताते चलें, कार्यक्रम कई लोगों को नए पद भी दिए गए। वहीं आपको बताते चले कि आरएलजेपी में दिल्ली प्रदेश होने के बावजूद राज्यवर्धन परमार महाराणा प्रताप सेना राष्ट्रीय अध्यक्ष भी है, लेकिन आज उन्होंने भरी सभा में अपने पद से इस्तीफा दे दिया और राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद एडवोकेट सुचिता राज सिंह को दिया गया। और क्या कुछ कहा मीडिया के सामने, आइए सुनते हैं इस रिपोर्ट में।
मैं राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष भी हूँ। तो व्यवस्था होने के कारण मैं अपने पत्रकार साथियों से यह कहना चाहता हूँ कि महाराणा प्रताप सेना का राष्ट्रीय अध्यक्ष एडवोकेट सुचिता राज सिंह को नियुक्त करता हूँ और जल्द ही एक ऐसे व्यक्ति की घोषणा की जाएगी जो कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में कार्य करेगा, क्योंकि मेरा टारगेट है, आज मैंने संकल्प लिया है, अकबर रोड का नाम महाराणा प्रताप रोड, शाहजहां रोड का नाम परशुराम रोड, हिमाऊ रोड का नाम अहिल्याबाई होलकर जी के नाम से रखा जाए। और अगर 2024 तक ये तमाम मांगे न पूरी हुई तो 2024 का चुनाव मैं पूर्वी दिल्ली से लड़ूँगा।
में एक अच्छी संस्था के रूप में इसको डेवलप करने का काम किया है और राज्यवर्धन जी का सदैव ये प्रयत्न रहता है। उनका जो जीवन है निजी तौर पर भी वो बहुत लंबे अरसे तक संघ के प्रचारक के नाते भी उन्होंने काम किया हुआ है। तो ये तय है कि वो राष्ट्रवाद सोच के नाम पर ऐसे संगठन का निर्माण करके वो काम को आगे बढ़ा रहे हैं। मैं निश्चित रूप से इस दिव्य श्रेष्ठ आयोजन के लिए अपनी तरफ से महाराणा प्रताप सेना को खूब शुभकामनाएं, साधुवाद व्यक्त करता हूँ और संस्था को ये इतना निवेदन करना चाहता हूँ कि महाराणा प्रताप का जो कैरेक्टर है उस कैरेक्टर का भान आपके प्रयत्नों के कारण से समाज के हर व्यक्ति को हो, हर व्यक्ति के अंदर वह क्षत्रित्व भाव जग जाए जिसके कारण से राष्ट्रवाद पोषक हो सके, इसके लिए शुभकामना व्यक्त करता हूँ।
देखिए, समाज के लिए मेरा एक यही संदेश है कि महाराणा प्रताप जी हमारे पूर्वज थे।
और पूर्व पूर्वज हैं भी वो हमारे और सदा एक वो महान गौरव हैं भारत के लिए, लेकिन हम उनके जीवन से क्या सीख सकते हैं? मैंने पहले भी कहा कि हम उनके जैसे भाला नहीं उठा सकते, हम उनके जैसे युद्ध नहीं कर सकते। तो दैनिक जीवन में जो छोटे-छोटे युद्ध हैं हमारे हिंदुओं के लिए, क्या हम उन्हें कर सकते हैं? क्या हमारे भाई बीड़ा उठा सकते हैं कि हम दो-दो बहनों की रक्षा करेंगे? हमें बहुत बड़े-बड़े काम नहीं करने हैं, हमें अपने जीवन में अनुशासन लाना है, हमें अपनी संस्कृति के लिए, सभ्यता के लिए काम करना है, क्योंकि महाराणा प्रताप ने भी अपना संपूर्ण जीवन भारत की संस्कृति, धर्म को बचाने के लिए समर्पण कर दिया।
दिल्ली से INBCN news के लिए ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।
Studio.